इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें जो कि मुंबई से आ रही है। मुंबई से इस वक्त की बड़ी खबर, मरहूम एक्टर सुशांत सिंह राजपूत कल उन्होंने अपने ही घर में आत्महत्या कर ली थी, पंखे से लटक कर उन्होंने अपनी जान दे दी थी और आज उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आत्महत्या की पुष्टि हो गई है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको मुंबई से बता रहे हैं, जहां आपको बता दें कि बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी है, उसमें आत्महत्या की पुष्टि की गई है। यानी कि अब ये साफ हो गया है कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या ही की थी। कल आपको बता दें कि अचानक से यह खबर आई थी, बॉलीवुड के मशहूर एक्टर MS Dhoni movie से जिनको एक बड़ा नाम मिला था, कल सुशांत सिंह राजपूत ने अपने ड्यूप्लेक्स फ्लैट बांद्रा में अपने कमरे में पंखे से लटक कर अपनी जान दे दी थी, फांसी उन्होंने लगा ली थी। और जैसे ही ये खबर आई पूरे बॉलीवुड में, न सिर्फ बॉलीवुड में बल्कि उनके फैंस के बीच में, तमाम पूरे लोग जो उनके चाहने वाले थे, सब में हड़कंप मच गया, क्योंकि इस बात का अंदाजा किसी को भी नहीं था कि सुशांत किसी तरह की डिप्रेशन में, इस वक्त डिप्रेशन से गुजर रहे थे और 6 महीने से वो डिप्रेशन में थे, ऐसा बाद में मालूम पड़ा, जानकारी मिली बाद में। और आपको बता दें कि किसी को भी इस बात का पता नहीं था और इसी वजह से बॉलीवुड, और न सिर्फ बॉलीवुड बल्कि उनके तमाम चाहने वाले, उनके फैंस, उनके परिवार वाले सबके सब सख्ते में हैं। और आज उनका मुंबई में अंतिम संस्कार किया जाएगा और अंतिम संस्कार के लिए उनके जो पिता हैं, उनकी माता, आपको बता दें उनकी मदर जो हैं वो 16 साल की उम्र में उनकी डेथ हो गई थी। सुशांत की दो बहनें हैं और उनकी बड़ी बहन, उनके जीजा जी वहां पर पहुंच चुके थे कल रात में ही, और उनकी बहन, दूसरी जो बहन थी उनके साथ ही रहती थी, मगर कल अफसोस की बात है कि कल उस वक्त वो उनके साथ मौजूद नहीं थी। अगर शायद वो वहां मौजूद होती या वो किसी से बात कर पाते तो शायद आज सुशांत हमारे बीच होते, मगर ऐसा नहीं हो पाया। अनफॉर्चुनेटली एक बहुत ही कामयाब, बहुत ही अच्छे एक्टर ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया और आज सुपुर्द खाक सुशांत सिंह राजपूत को किया जाएगा। फिलहाल जो शुरुआती जानकारी मिल पा रही है उसके हिसाब से आपको बता दें कि 11 बजे के करीब ये जो अंतिम संस्कार की प्रक्रिया है वो शुरू हो सकती है, मगर अभी ये शुरुआती जानकारी है। जिस तरह से पूरी जानकारी हमारे सामने आएगी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। इसी बीच बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, मरहूम एक्टर सुशांत सिंह राजपूत को आज उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा और उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में फिलहाल आत्महत्या की पुष्टि हो गई है। जैसा कि लगातार अटकलें लगाई जा रही थी, उनके जो मामा हैं, जो उनके रिलेटिव्स हैं, वो ये कह रहे हैं कि एक बहुत ही हंसता हुआ, बहुत ही खुश मिजाज इंसान थे, बहुत ही जादुई शख्सियत थी सुशांत सिंह राजपूत की और एक ऐसा इंसान जो अपनी लास्ट मूवी में सुसाइड के खिलाफ बोलता है, जो ये कहता है कि बातचीत करनी चाहिए, संपर्क साधना चाहिए लोगों को जो डिप्रेशन में है, वो खुद इस तरीके का इतना बड़ा कदम कैसे उठा सकता है, इस बात को लेकर लगातार अटकलें लगाई जा रही थी। और इसीलिए उनके जो रिलेटिव्स थे, उन्होंने, उनके जो मामा हैं सुशांत सिंह राजपूत के, उन्होंने न्यायिक जांच की मांग की थी। मगर आपको बता दें कि पोस्टमार्टम के लिए कल शव को भेजा गया था और उसके बाद पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में ये बात साफ हो गई है कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या का हालांकि क्या कारण है ये अभी तक पूरी तरह से पता नहीं लग पाया है। ऐसे में देखना अब ये होगा कि आगे आत्महत्या का कारण क्या निकल के आता है। हालांकि वो जब पुलिस जांच होगी, सारी चीजें रिपोर्ट्स तब सामने आएंगी। फिलहाल आज सुशांत सिंह राजपूत का अंतिम संस्कार मुंबई में किया जाएगा। पल पल की अपडेट्स के लिए आप बने रहिए IBN भारत के साथ।